हेलो दोस्तों मिस्टर जाहिद एलक्ट्वानिस में स्वागा थे आप लोग का तो देखिए यह इन्वेटर लेके आये हैं हम तो चलिए अब हम इसको आन्बक्स करते हैं तो सबसे पहले तो फॉर्म मिला है उसके बाद यह है हमारा इन्वेटर चलिए इसको हम निकालते हैं आनबार लोम्हें पहले इसका खाब देख लीज़ए पहले तो यह निकाल गिए हमारा बाहर सो तो देखञें यह corn काट इसमें वारेंटी गेरेंटी दिया है टान्सफर्मर का गेरेंटी है अगर टान्सफर्मर जल जाएगा तो देगा दोबारा रिपेर करके तो चलिए इसका हम साइड में रखते हैं अब देखते हैं ये इन्वेटर को तो देखिए हमारा बाहर आ चुका है इन्वेटर ये दो सो भी एक आहें दो सो वाड़ दो फैन चलेगा और हमसे सीलिंग फैन दो चल जाएगा इससे कोई दिक्कत नहीं है ये देखे ये ये दोना बैटरी का तार दिया है बैटरी का तर ये इन्पूट का जो बैटरी चार्ज करने के लिए इन्पूट देंगे ये हमारा लो चार्जिंग नीचे नीचे लो चार्जिंग ऊपर हाई चार्जिंग ये इन्पूट आउटपूट का निखा हुआ है तो इधर देखे ये आउटपूट सॉकेट ये फ्यूज है अगर कोई फॉल्ट होगा तो फ्यूज ये लोकल कंपानी का है इसको उतना अच्छा भी नहीं माना जा सकता है उतना खराब भी नहीं माना जा सकता है अच्छा चलता है बहुत अच्छा चलता है ये बैटरी का तार भी काफी अच्छा दिया है कोई दिकत नहीं है यह चीम्ठा लगाएंगे इस बैटरी का तार में और आगे देखिए इन भेटर वान करने के लिए आउटपूट लेने के लिए आउटपूट का लेडी है यह चार्जिंग का लेडी अर दोस्तों यह है हमारा चार्जिंग एमप्यार मीटर जितना चार्ज होगा उतना काम एमप्यार लेगा कोई बैटरी में बारा एमप्यार तक आता है हमारा बैटरी 26 एमप्यार का है बारा एमप्यार से 6 एमप्यार में आके फूल चार्ज हो जाता है चलिए इसको हम एक बर वान करके देखते हैं वन होता है कि नहीं यह 26 एमप्यार का बैटरी लागा रहे हैं हम अगर आपको 26 एमप्यार का बैटरी चार्ज करना है तो लो चार्ज में रखिएगा पीछे वाला बटम को तो देखें अभी हम इसको आप रखेंगे पीछे वाला बीच में कर गया इसको अभी हम वन करेंगे तो देखें आउटपूट रेडाली रेडाली डिवन हो गिया है तो यह तो वन हो गया है अब चलिए इसको खोल के भी देखते हैं इसका अंदर क्या है तो देखें इसको हम खोल दिये है और देखें इसमें एक टांस फर्मल लगा हुआ है चार से पांच एमप्यार तक होगा और इसका बोर्ड देखें और यह 200 भी एका था लेकिन इसमें यह डेर सो अड़ी निकालेगा अगर हम इसमें 60 एंपियर तक बैटरी लगाएंगे ताब यह 200 एंपियर तक निकल सकता है यह दोनों रिलाई इसको ओटो ओन आप के लिए यहनि कि जब लाइट जाएगा तब ओन हो जाएगा हमारा इंबेटर जब लाइट आएगा तो वाफ हो जाएगा इसके लिए दिया है यह रिलाई इसमें बैटरी लो हाई चार्जिंग का कोई वाफ से नहीं है यह घर के लिए उतना सेप नहीं है उतना अच्छा नहीं है घर के लिए छोटा मोटा दोकन में अच्छे से चला सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं फिर ने